हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का तेता युग में बढ़े गया दैतियों का आत क्या चार होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादा आई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरूप हात जोड बोली कन्या है माता बतलाओं मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओं सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवेश्ण रूप में क्यूं आई यह हम मतलाते हैं है पावन मा का राम यह बनते विगडे का है पावन माता धां यहां बनते विगड़ेगा तीनों माता बोली इक राजारत ना सागर कन्या रूप में लेलो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जनम लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदबुत कन्या जनमी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यग्य हवन भी करता राजा और कभ करे सिका खेल खेल में राजाने कई पस पच्छी दिये मार सोक में कई निर्दोस प्राणी मारे जाते है पावन कथा सुनाते है मावे शुरूप में क्यों आई ये हम दिलाते है है पावन मा का धां यह बनते विगडे का सोक पिता का वैज नभी को तो रास नहीं आया क्यूं करते वद निर्दोसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैश्नो धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्नो रूप में क्यूं आई ये हम बतिलाते है है पावन मा का घाम यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का घाम यहां बनते बिगड़े का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझको तप माता पिता को समझाया सुनकर बेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुम्हारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रहे घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्षी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझको देदो आशिरवार परियोजन इस धर्ती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा विश्ण रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगडे का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने चाग दिया छोडे संसार के कां घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही राम राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हर सागर क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझको बतला बोली अर धांगिनी रूप में मुझको अपना इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा कथा यह बनते बिगड़े का है पावन मा कथा यह बनते बिगड़े का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोतार फिर तुमको अर धांगिनी रूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भकतों का उद्धार करो दुष्चों का नास करो वहाँ वैश्नो देवी नाम से तुम चानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकूटा को ये वर दे जाते हैं है पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सिरी राम के आग्यां का मा पालन है करती वैश्नो देवी रूप में माता सबके दुख हरती स्रंथा भावस जो भी आता है इनके दर्वार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महा लक्षमी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्नो माता पे विस्वास नहीं तूटने देती माता बेटों की कोई आस तभी तुदर सन करने भक्त लाखो आते हैं के मावन कथा सुनाते हैं वैश्नो रोप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन्मा का धां यहां बनते विगडे गां कटरा से कुछ ही दूरी परहन सालीक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर ना माता की चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहें खुद भूखा सोता अतिनिर्धन हो कर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संता माता की चर्णों में नित अर्दास लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शोरूप में क्यों आई ये आम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विग्डेगा है पावन मा का धां यहां बनते विग्डेगा भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवा भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खया क्यूं नहीं देती दर्सन मुझे को ये दो बतलाओ सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओ बोला सीस जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाओं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते है आवेश्व रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धान यह बनते बिगडे का है पावन मा का धान यह बनते बिगडे का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रश्ण इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेस की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना नियोता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा अतिनिरधन थे स्रीधर चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है जग जननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझको लगता है याज घर घर जा कर नी मंत्रड वो सबको दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है कैसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचम्भित भैरों बड़ा हुआ गोरखनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरखनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरखने अपने सब छेलों संग आए बने हैं छपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदे है हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं है मावन कथा सुनाते हैं μαवै शुरूप में क्यूं आई ये हमतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ज्यान पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पै खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरों रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरों को समझाया लौट जवापिस भैरों और नाकाल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साधू को दुतकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे यण जाते हैं मावन कथा सुनाते है मावन उप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का झाँ यह मन ते विगड़े का है पावन मा का दां यहां बनते विगड़ेगा भैरो नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरो अभिमानी माता कुँ आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरो होने लगा बेचै जब तक भेद नहीं जानूंगा आये न मुझे को चै त्रिकूट परबत की गुफा में वित्त मान थी मा कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं युद्ध कली ललकारा काहां थी पीछे हटने वाले दिया जवाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरो पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आ गई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरो का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरो नात का गिरा वो जाके दूर भैरो को अपनी गलती का फिर आभास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे श्वरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ किया भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया हे भैरों ये तब तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे बिना धूरे मेरे बाद तेरे दर पे आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भक्त बैशनों द्वार पे आते है माता के दर्शन कर भैरो मंदिर जाते है जोर जोर से जैकारा माता का लगाते है पावन कथा सुनाते है मावे शरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते बिगड़े का सपने में आकर मौने स्री धर को दिया वर्दां चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संतां युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वन्स करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्री धर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रैसन हुए तब से अब तक स्री धरवन सही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और टी अस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा